हेलो बच्चों, आप सभी बच्चों का हमारे चैनल में स्वागत है और आज हम डिस्कस कर रहे हैं TRIGONOMETRY का इस कॉन्सेप्ट को ज़रा देखिएगा। ये फॉर्म है, इस टाइप का कोई क्वेश्चन दिया हो जिसमें साइन थीटा का कोई कोफिशिएंट है और कॉस थीटा का कोफिशिएंट है। इसकी वैल्यू ध्यान रखना है इक्वल टू ये चीज़ होना चाहिए, दोनों का स्क्वायर का समेशन, दोनों के स्क्वायर का समेशन का अंडर रूट अगर इक्वल टू में लिखा है तो यहाँ से आपसे हो सकता है टेन थीटा पूछ ले क्या है, साइन थीटा पूछ ले हो सकता है क्या है, और साइन थीटा कॉस थीटा पूछ ले, कुछ भी पूछा जा सकता है। बहुत इजी है, आपको बस कुछ नहीं करना है। अगर मान लीजिए जैसे sine theta plus cos theta आपसे डायरेक्ट पूछा जाए तो इसको डायरेक्ट निकाल सकते हो। जो भी आपको नंबर नजर आ रहा है, आ रहे हैं, यानी जो कोफिशिएंट नजर आ रहे हैं, उन दोनों का समीशन डिवाइड में इक्वल टू में जो दिया है उसको लिख दिया करो under root A square plus B square. और हो सकता है आपको इसमें टेन थीटा साइन थीटा भी पूछा जाए। जैसे एग्जाम्पल के लिए अभी हम बताएंगे ये हुआ कैसे। एग्जाम्पल के लिए जैसे मैंने लिखा two sine theta plus three cos theta is equal to क्या दिया है बेटा, रूट थर्टीन, यानी दोनों के स्क्वायर का समीशन नौ और चार तेरह, उसका अंडर रूट कर दिया। तो अगर हम यहां से आपसे पूछें sine theta plus cos theta, तो जो नंबर नजर आ रहे हैं कोफिशिएंट, उन दोनों का समीशन फाइव डिवाइड में इसको लिख दिया जाएगा रूट थर्टीन। तो आगे देखिएगा, अगर हम बात करें कि यहां से टेन थीटा क्या होगा, साइन थीटा, ये भी बता देंगे कैसे हुआ। हो सकता है इस टाइप क्वेश्चन में टेन थीटा पूछ लिया जाए, तो टेन थीटा के लिए बहुत इजी है, आपको इसका सिंपल बेसिक मालूम होना चाहिए। Tan theta is equal to लंब बटे आधार, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, बस वो कुछ नहीं है। तो याद रखना ये हमारा हो जाएगा कर्ण यानी हाइपोटेन्यूज, और ये हमारा हो जाएगा साइन थीटा के जो आगे लिखा है परपेंडिकुलर, और ये हो जाएगा हमारा बेस, बेस का मतलब होगा आधार। तो बस इजी है, अब आप देख सकते हो, आप जानते हो P B P H H B, कुछ भी पूछा जाए आप निकाल सकते हो। टेन थीटा क्या होगा, टेन थीटा क्या होगा, perpendicular upon base, perpendicular upon base, तो आप देख सकते हो ए बाई बी, और साइन थीटा क्या होगा बेटा, साइन थीटा देख सकते हो परपेंडिकुलर ए, वो ध्यान रखना हाइपोटेन्यूज उधर लिखना है, under root A square plus B square. और कॉस थीटा की बात करेंगे तो ये होगा बेस आधार divided by hypotenuse under root A square plus B square. अगर इन दोनों को हम ऐड कर दें sine theta plus cos theta, तो यहां पर कितना हो जाएगा, यहां पर साइन थीटा की वैल्यू है A upon under root A square plus B square, और कॉस थीटा है B upon under root A square plus B square. देख सकते हो A plus B divided by under root A square plus B square. इस तरीके से आप sine theta plus cos theta की वैल्यू को कैलकुलेट करते हो। ठीक है, तो आइए एक क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इस क्वेश्चन को देखेंगे, सबसे पहले चेक करना है कांस्टेंट टर्म इन दोनों के स्क्वायर का समेशन का अंडर रूट तो नहीं है, 16 और 9 25 अंडर रूट 5 बिल्कुल लिखा है। तो यहाँ पर कॉस थीटा के डिवाइड में भी कांस्टेंट को लिखना है, यानी वो हाइपोटेन्यूज है, और यहाँ पर साइन थीटा के डिवाइड में भी किसको लिखना है, वो हाइपोटेन्यूज होता है, यानी कितना होगा बेटा, यहाँ पर लिखा जाएगा 5। और बहुत ईजी है, कॉस थीटा का जो कोएफिशिएंट है उसको लिखा करो ऊपर, साइन थीटा के आगे साइन थीटा के न्यूमरेटर में क्या लिखना है, साइन थीटा के साइन थीटा का कोएफिशिएंट, यानी वो परपेंडिकुलर होगा। तो यहाँ से कैलकुलेशन करोगे, ये फोर होगा प्लस और ये फाइव टू ज़ा टेन और ये टू थ्री ज़ा सिक्स। आइए हम बात करते हैं एनडी के क्वेश्चन की, इसका आंसर होगा टेन। देखिए क्वेश्चन इसी बार आया है 18 अप्रैल 2021 में, जो अभी हुआ एग्जाम। तो यहाँ पर कुछ नहीं करना, पहले आपको चेक करना है ये जो कांस्टेंट लिखा है इन दोनों के स्क्वायर, और ये तो कई बार आपको याद होगा, 24 का स्क्वायर 576 और उनचास 625 होता है, उसका अंडर रूट 25 होगा। ठीक है, दोनों के स्क्वायर का समेशन कर रहे हो, ये याद होना चाहिए। वैसे 7 और 24 और 25 ये सेट होते हैं, 24 और 7 का स्क्वायर करके आप ऐड करोगे तो 625 होगा, उसका अंडर रूट 25 होगा। तो डायरेक्ट क्या होगा, sine theta plus cos theta, हमने आपको तरीका बताया था, कांस्टेंट टर्म को नीचे लिख दिया जाएगा। ये देखिए जो कांस्टेंट लिखा हुआ है नीचे लिख दोगे, और इन दोनों के कोएफिशिएंट का समेशन 24 में 7 जोड़ोगे 31 ऑप्शन आपका।